एक संदेश भी भेज़ है सरकाद जो हराम के जने रोटिया देने वालों के हाथ काट देते हैं उनके लिए चिट्ठी नहीं चेता एक आदमी को मारा तो मुझे डाकू कह दिया अब की बार तीन सो को मारा है तो समझ जाओ ये एक आंदोलन है स्वतंत्रता के लिए जन जन का आंदोलन आज के बाद जहाजों में भरके हमारे सफेद का पास विलायत नहीं जाएंगे तुम्हारी सपे चमणियां जाएंगी अपनी भारत भूमी पर खड़ा मैं तुम्हें साखधान करता हूं मेरा देश छोड़कर चले जा वरना युद्ध होगा तुम्हारा शुक्चिंत मच्चारी नर्सिमा रेटी वर करता है तुम्हार रेटी जाएंगे जामगे नर्सिमा रेटी जाएंगे पुच्छने लिखाईस वो हमारे सामने खुद आके हमेचे दावनी देके चला गया जो दिश्रू कर गया है सरकार मैं खुश हूँ के आप लोग हमारे साथ चुड़ गए अब हमारा विद्रो जन जन का अंदोलन बन जाएगा अब आगे क्या करना है हम अगर अपने किलों से लड़ते रहे तो इसे पालेगारों का युद कहा जाएगा लोगों के साथ रहकर लड़ेंगे तो ही ये जन अंदोलन बनेगा हम प्रजा के साथ ही गए सिद्धमा क्या आज तक मैंने तुमसे कभी कुछ मांगा है कभी नहीं यहां क्या कह रहे है क्या आज तो मुझे एक वच्चन दोगी क्या तुम मेरी तने लड़ सकती हो मेरी जीवन संगनी तो तुम होई लेकिन क्या तुम मेरी संगाड संगनी बन सकती हो मतलब आप यूद करेंगे अंग्रिसों से और मैं जीवन का ही यूद बिना आपके लड़ने के लिए तयार मेरी तुम मेरी तुम बच्पन से बलिदान देती आ रही हो इस जनम के लिए क्या तुम मुझे शमा घरवाओं यह क्या रहे हैं ऐसी बात मत कीजिए सब करते हैं आपका प्यार कोई और है और मैं भी चांती हूँ कि यह सच है लेकिन मैं आपको रोकूंगी नहीं यह धर्दी और यह लोग कि आपकी जरूरत है ना चोड़ने का वचांते अतना आपने आपके पचान को कभी तोटने नहीं तोगी आज मैं आपको आजाद कर रहे हैं निश्चन दोकर लड़ी आपको आपकी नहीं पारे रहे हैं नहीं झाल झाल